दोस्तों नमस्कार। haryana पूरी तरह से चुनावी मोड में जा रहा है। haryana पूरी तरह से चुनावी मोड में जा रहा है। haryana के जनता, खासकर जो राजनीति में रुचि रखते हैं, सबकी निगाहें इस तरफ हैं कि अब नया क्या होगा। हर व्यक्ति जो राजनीति में इंटरेस्ट रखता है उसकी निगाहें इस तरफ हैं। जैसे कल अभी हाल ही में समझौता हो गया haryana के अंदर इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी का, तो कल ही haryana के पूर्व मुख्यमंत्री congress के नेता bhupinder singh hooda ने और haryana congress के अध्यक्ष चौधरी उदयभान ने एक लोगो जारी कर दिया कि haryana मांगे हिसाब, यानी कि 10 साल का हिसाब मांग रहे हैं अब congress के नेता भारतीय जनता पार्टी की सरकार से। इसलिए मैं कह रहा हूं कि चुनाव के मोड में पूरी तरह haryana आती दिखाई दे रहा है। और इसके साथ साथ ही वो तमाम नेता जो किसी भी तरीके से राज सत्ता के नज़दीक पहुंचना चाहते हैं, यानी कि कुछ की मंशा विधायक बनने की है तो कुछ की मंशा और बड़ी है। मुख्यमंत्री बनने के लिए भी विधायक तो बनना जरूरी है पहले। ये तो कुछ कम ही लोग किस्मत वाले होते हैं कि जो बिना विधायक बने मुख्यमंत्री बन जाते हैं, जैसे अपने नायब सिंह सैनी जी, हालांकि बाद में विधायक बन गए, लेकिन मुख्यमंत्री बनने के लिए विधायक तो होना पड़ता है। मैं आपसे बात कर रहा हूं इस वीडियो के अंदर कि congress के अंदर अब congress के लोग जो bhupinder singh hooda और चौधरी उदयभान, उनके साथ चौधरी वीरेंद्र सिंह भी, बांगड़ चौधरी भी कल दिखे, उन्होंने तो हिसाब मांगने का ऐलान कर दिया है कि हिसाब मांगेंगे हम। और कुमारी सैलजा भी चल पड़ी हैं। कुमारी सैलजा जहां haryana का भ्रमण करेंगी, पैदल पैदल चल करके कह रही हैं कि शहरी क्षेत्रों में पदयात्रा करेंगी, उनका कार्यक्रम आ चुका है। और bhupinder singh hooda जी अब सवार होंगे रथ पर। प्रभु रथ पर हुए सवार नगाड़ा बाज रहा, वो बोलता है एक भजन है इस टाइप का। तो हुड्डा जी रथ पर सवार होंगे और नगाड़ा ये बजेगा कि भैया हिसाब दो, haryana हिसाब मांग रहा है आपसे। तो बात यह कि सारा सब कुछ जो सौदा है, मसला है सारा राजनीतिक। किसी भी प्रकार से ये दिखाना कि हम ज्यादा आगे हैं। haryana की सत्ता के अंदर, haryana की सत्ता के नज़दीक पहुंचने के लिए जितनी लड़ाई congress और भारतीय जनता पार्टी के बीच है, और अब उनके बीच जो abhay chautala आ गए हैं बहन मायावती के साथ समझौता करके, हालांकि इसके जो इफेक्ट्स आएंगे आने वाले कुछ दिनों में सामने आएंगे कि इस गठबंधन का सूबे की जनता पर, सूबे की राजनीति पर कितना असर जाता है। प्रदेश की राजनीति में abhay chautala का जो गठबंधन है कितना प्रभावी होगा, कितना उसमें असर डलेगा, ये आने वाले दिनों में सामने आना शुरू होगा। लेकिन congress के जो नेता हैं, कुमारी सैलजा ने पिछले दिनों अंबाला में अपने तमाम जो उनके समर्थक, शुभचिंतक, साथी, कार्यकर्ता हैं, पार्टी के पदाधिकारी हैं, उन सबको बुलाया और उन सबको बुला करके वहां उनको लंच दिया, खाना खिलाया और अपना ऐलान कर दिया आगे कि राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे का संदेश लेकर के वो जन जन के बीच जाएंगी। आपको ध्यान होगा कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले भी कुमारी सैलजा ने यात्रा निकाली थी और वो उनकी यात्रा एक तरह से रथ यात्रा थी। रथ यात्रा होती क्या है कि राजनीतिक दल किसी बस को, किसी बड़े चौपहिया वाहन को एक रथ का रूप देते हैं और उसके अंदर तमाम प्रकार के नारे स्लोगन लिखे होते हैं, उसके अंदर लिफ्ट होती है, तमाम सुविधाएं होती हैं, उससे नेताजी उसमें सवार होते हैं और भ्रमण करते हैं, उसको रथ यात्रा कहते हैं। एक वो रथ पहले हुआ करते थे कि जब राजा महाराजा रथ पर सवार होते थे, रथ पर 4, 6, 8, 10, 12 घोड़े लगे होते थे, रथ पर झंडा लगा होता था, तो वो एक रथ हुआ करता था। लेकिन ये आधुनिक रथ हैं। मैं आपको बताऊं कि haryana के अंदर 2019 में जो विधानसभा का चुनाव हुआ था, उस चुनाव से ठीक पहले मुख्यमंत्री तत्कालीन जो थे मनोहर लाल, वो भी रथ में सवार हुए थे और रथ में सवार होकर के पूरे haryana में घूमे थे, haryana एक हरियाणवी एक के नारे के साथ। haryana एक हरियाणवी एक के नारे के साथ मनोहर लाल चले थे और दूसरी बार राज्य में अपनी सरकार बनवाने में कामयाब हो गए थे। बहुमत तो नहीं मिला था, लेकिन सबसे बड़ी पार्टी बने और बाद में इंडिपेंडेंट और जननायक जनता पार्टी के जो विधायक थे उनके समर्थन से मनोहर सरकार चलती रही और अब नायब सरकार चल रही है, आज़ाद जो इंडिपेंडेंट है MLA उनके समर्थन से। अब बात यह है कि क्योंकि चुनाव नज़दीक है और चुनाव के अंदर तमाम प्रकार के हिसाब किताब भी किए जाते हैं, अगले पिछले बही खाते भी खोले जाते हैं। पुरानी बात, पुरानी कहावत है कि जब जब भी कभी परीक्षा की घड़ी आती है तो फिर किताबें टटोली जाती हैं और ये परीक्षा की घड़ी होती है राजनेताओं के लिए चुनाव, और चुनाव के अंदर हिसाब किताब मांगा जाता है, पोथियां खोली जाती हैं, देखा जाता है क्या वादे थे, क्या किया क्या नहीं किया। तो haryana हिसाब मांगेगा, bhupinder singh hooda कह रहे हैं, उदयभान कह रहे हैं कि haryana हिसाब मांगेगा और haryana की तरफ से हिसाब मांगेंगे bhupinder singh hooda. 15 जो उसके अंदर उन्होंने पॉइंट्स बनाए हैं, जिसका उन्होंने पत्र, जो प्रपत्र तैयार किया है, जिन पे हिसाब मांगा जाएगा haryana की सरकार से। अब बड़ी बात तो यह है कि हिसाब मांगेंगे भारतीय जनता पार्टी की सरकार से, क्योंकि मुख्यमंत्री तो अभी 10 साल के हुए नहीं। जो वर्तमान मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं, उनको तो जुम्मा जुम्मा भी 4 ही महीने हुए हैं, 4 महीने से haryana की राज सत्ता पर हैं। और नायब सिंह सैनी के अगर फैसलों को आप कहें तो दोस्तों एक बात तो जरूर होगी, सभी मुख्यमंत्रियों की, सभी नेताओं की अपनी कार्यशैली होती है। मनोहर लाल जी की अपनी कार्यशैली थी और नायब सिंह सैनी की अपनी कार्यशैली है। नायब सिंह सैनी ने कई वो काम शुरू किए हैं जिनको मनोहर लाल जी ने नहीं किया था। नायब सिंह सैनी अपनी किसी भी सभा में जाते हैं, लोगों को न्योता दे आते हैं कि आपकी कोई प्रॉब्लम हो चंडीगढ़ आए, मैं सुनूंगा। और मनोहर लाल जब मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने कहा कि चंडीगढ़ ना आए, मैंने आपके लिए आपके शहर के अंदर ही विंडो खोल दी है, सीएम विंडो वहीं जाएं। खैर सीएम विंडो आज भी है, लेकिन मुख्यमंत्री ने उस विंडो के साथ साथ, क्योंकि विंडो छोटी पड़ जाती हैं सुनने के लिए, देखने के लिए, अगर दरवाजे खुले होंगे, पट खुले होंगे तो दर्शन ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो नायब सिंह सैनी ने अपने पट, अपने मुख्यमंत्री जो कबीर कुटीर है उसके पट खोल दिए पूरी तरह से कि सूबे की जनता आए। लेकिन बात मैं कर रहा हूं आपसे congress की। congress की नेत्री कुमारी सैलजा, जिन्होंने अपने साथी समर्थकों की बैठक बुलाई और उस बैठक के अंदर उन्होंने कहा कि वो राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे का संदेश लेकर के जाएंगी जनता के बीच। लेकिन कुमारी सैलजा के पीछे जो शक्ति थी, कुमारी सैलजा के पीछे जो ताकत थी, वो ताकत इस बार वो उतनी दिखाई नहीं देगी। जब उन्होंने पिछली बार बस यात्रा शुरू की थी, रथ यात्रा जो उनकी निकली थी, उस यात्रा में उनके साथ में किरण चौधरी भी थी। किरण चौधरी अब जा चुकी भारतीय जनता पार्टी में congress छोड़कर। उस यात्रा में उनके साथ बीच बीच में रणदीप सिंह सुरजेवाला भी आए थे। यानी कि किरण चौधरी को सैलजा कहती थी भाभी और रणदीप सुरजेवाला भैया, तो यानी कि बहन भाई और भाभी की वो जोड़ी होती थी। अब वो जोड़ी एक तरह से टूट चुकी है। कुमारी सैलजा की जो जोड़ी थी, जो SRK था, वो टूट चुका। उनमें से सबसे पहले आप देखें तो किरण चौधरी चली गई और रणदीप सिंह सुरजेवाला आजकल खामोश खामोश से हैं। उनकी जो आवाज़ थी, बुलंद आवाज़, आजकल सुनने को कम दे रही है। एक चीज़ पिछले दिन और जुड़ी थी कि कुमारी सैलजा के साथ बांगर चौधरी यानी कि चौधरी वीरेंद्र सिंह होंगे, लेकिन चौधरी साहब अब पहुंच गए हुड्डा जी के नज़दीक। कल हुड्डा जी के साथ बैठे हुए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर और तो बातें हुई, उसके अंदर हंसी ठिठोलियां भी हुई और हंसी ठिठोलियों के अंदर भी तंज कसे गए। चौधरी उदयभान ने कहा, चौधरी वीरेंद्र सिंह का जब संबोधन करा रहे थे बांगर चौधरी का, तो कहा कि 50 साल का अनुभव है चौधरी वीरेंद्र सिंह का, और ये कहा कि 40 साल का congress का और 10 साल का bjp के घूम के आ गए, वो वाला अनुभव भी है, उससे मार्गदर्शन दें। अब ये मार्गदर्शन जो है ये बहुत बड़ा शब्द हो चुका है राजनीति के अंदर। जब से भारतीय जनता पार्टी ने लालकृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी जी को मार्गदर्शक मंडल में डाला, तब से किसी के नाम के आ गई मार्गदर्शक, मार्गदर्शन आते ही जैसे उसकी भ्रुकुटी तन जाती है। उसको लगता है कि भैया बिना पूछे मुझे रिटायर कैसे करने वाले कौन हो गए। और जब चौधरी उदयभान ने कहा, हंसते हुए कहा कि मार्गदर्शन करें, और हंसते हंसते ही bhupinder singh hooda जी ने भी कह दिया कि मार्गदर्शक, तो फिर तंज कस दिया, क्योंकि बांगर चौधरी तंज बड़े अच्छे कसते हैं। चौधरी वीरेंद्र सिंह रुकने वाले कहाँ थे?
जब उनको कहा हुड्डा साहब ने मार्गदर्शक, तो साथ साथ ही उन्होंने कह दिया कि जल्दी आप भी होने वाले हैं। यानी कि हुड्डा साहब को भी बता दिया कि वो बात आपकी भी नहीं है भैया, कहीं आप सोच रहे हैं मेरी लाइन में आप भी आ सकते हैं। और फिर ये भी कहा साथ साथ कि मार्गदर्शक नहीं हूं मैं, अभी एक्टिव पॉलिटिशियन हूं, यानी कि क्रियाशील राजनीतिज्ञ। खैर ये बात तो अलग हुई, लेकिन मैं जो आपको बताना चाह रहा था वो ये था कि कुमारी सैलजा की जो ताकत थी लोकसभा चुनाव से पहले, वो ताकत आज नहीं है, वो कमजोर हो गई। और भूपेंद्र सिंह हुड्डा की ताकत निरंतर बढ़ती जा रही है, आप ये मान लें। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ में आप माने तो खुद हुड्डा विपक्ष के नेता हैं, उनके साथ में चौधरी उदयभान होते हैं, haryana congress के अध्यक्ष हैं, उनके साथ में haryana सीएलपी के जो उपनेता हैं, congress विधायक दल के उपनेता चौधरी आफ्ताब अहमद, वो उनके साथ होते हैं। अब उनके साथ में साथ जुड़ गया चौधरी वीरेंद्र सिंह यानी कि बांगर चौधरी का। 5 सांसद बने हैं haryana से congress के, और 5 में से 4 सांसद भी हुड्डा साहब के साथ, अकेली सैलजा हैं, बाकी दीपेंद्र हुड्डा उनके बेटे हैं भूपेंद्र सिंह जी के, वो साथ, वरुण मुलाना भी साथ, जेपी भी साथ और ब्रह्मचारी भी साथ, यानी कि ये चारों सांसद भी हुड्डा जी के साथ हैं। तो हुड्डा जी की ताकत ज़्यादा है और उस ताकत को लेकर के अब हुड्डा साहब रथ में सवार होने वाले हैं। रथ में सवार होकर haryana के कोने कोने में जाएंगे, कह रहे हैं haryana के हर कोने में जाऊंगा और जवाब मांगेंगे वो भारतीय जनता पार्टी की 10 साल की सरकार से। 10 साल की सरकार से वो जवाब मांगेंगे। 15 जो पॉइंट की मैंने आपको बताया कि जो एक चार्जशीट कह सकते हैं उसको, या सवालिया जो उनका पत्र है, प्रश्न पत्र कह सकते हैं, वो तैयार हो चुका है। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या 10 साल के अंदर भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार थी उसमें कितनी एंटी इनकम्बेंसी या नाकामी जुड़ सकती हैं? जो congress के दोनों नेता कुमारी सैलजा और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो अलग अलग अपनी यात्रा निकाल रहे हैं, इसका मकसद क्या है? क्या दोनों ही नेता आला कमान को अपनी महत्वता और अपनी स्वीकार्यता दिखाना चाहते हैं जनता के बीच? और सबसे प्रमुख सवाल कि अगला जो विधानसभा चुनाव होगा इसके अंदर प्रदर्शन कौन सी पार्टी का कैसा होगा? इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा का गठबंधन जो हुआ है वो congress और bjp के बीच में अपना कितना स्पेस बना पाएगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।